Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं iceland की प्रधानमंत्री और Women's Day Off के बारे में, जो हाल ही में चर्चा में बना हुआ था। 24 अक्टूबर को iceland की प्रधानमंत्री Katrín Jakobsdóttir समेत हजारों महिलाएं एक दिन की हड़ताल पर चली गई। हड़ताल पर जाने वाली वो किसी देश की पहली प्रधानमंत्री कही जा सकती हैं। ये महिलाएं देश में वेतन की असमानता और जेंडर आधारित हिंसा का विरोध कर रही थी। अब इसका क्या प्रभाव पड़ा तो प्रधानमंत्री समेत हजारों की संख्या में Women's Day Off पर गई, यानी 24 अक्टूबर के दिन इन महिलाओं ने काम ही नहीं किया। iceland में स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाली ज़्यादातर महिलाएं इससे प्रभावित हैं और हड़ताल में शामिल इन महिलाओं ने किसी भी प्रकार के काम करने से इनकार कर दिया था। हड़ताल में महिलाओं ने घर के काम को भी शामिल रखा। iceland में 24 अक्टूबर को प्री और प्राथमिक स्कूल बंद रहे और जो खुले थे वहां भी स्टाफ पर्याप्त नहीं था। इस हड़ताल का असर म्यूजियम, पुस्तकालयों, चिड़ियाघरों पर भी देखा गया। हड़ताल में शामिल रही iceland की प्रधानमंत्री ने कहा कि मैं आज काम नहीं करूंगी और ये मैं उम्मीद करती हूं कि कैबिनेट में मौजूद सभी महिलाएं ऐसा करेंगी। अगर इसके कारणों की चर्चा करें तो देश की टीचर्स यूनियन के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में हर स्तर पर बहुमत में महिलाएं हैं। इनमें से चौरानवे प्रतिशत किंडरगार्टन यानी छोटे बच्चों के टीचर्स हैं। अगर स्वास्थ्य क्षेत्र की बात की जाए तो iceland का सबसे बड़ा अस्पताल नेशनल यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल है, जिसमें जितने कर्मचारी काम करते हैं उनमें से 80 प्रतिशत महिलाएं हैं। देश की महिलाओं का मानना है कि iceland में जेंडर समानता बढ़ी है, लेकिन महिलाओं के खिलाफ हिंसा अभी भी एक समस्या है। सैद्धांतिक तौर पर होना ये चाहिए कि ज़्यादा जेंडर समानता हो, कम हिंसा हो, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारी संस्कृति में महिलाओं के खिलाफ हिंसा गहराई से जमी हुई है। संयुक्त राष्ट्र के महिलाओं के खिलाफ हिंसा पर इकट्ठा किए गए वैश्विक आंकड़ों के अनुसार iceland में 22 प्रतिशत महिलाओं ने अपने पार्टनर से शारीरिक या यौन हिंसा का सामना किया है। हालांकि ये ताज़ा आंकड़ा नहीं है, लेकिन ये बताया गया है कि 18 से 80 साल की इन महिलाओं ने अपने जीवन में कभी ना कभी हिंसा का अनुभव किया है। iceland के इतिहास की अगर बात करें तो iceland यूरोप का एक छोटा देश है और इसकी राजधानी रेक्याविक है। इसकी आबादी तीन लाख से कुछ ज़्यादा है। यहाँ महिलाएं अधिकतर स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में काम करती हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अनुसार iceland दुनिया का एक ऐसा बेहतरीन देश है जिसका नाम लगातार चौदह साल से जेंडर समानता की सूची में शुमार है।
फॉरम ने देश को इक्यानवे पॉइंट दो प्रतिशत का स्कोर भी दिया है। इस देश को फेमिनिस्ट हेवन कहा जाता है या महिलाओं के लिए स्वर्ग के तौर पर जाना जाता है, क्योंकि iceland ने जेंडर समानता की खाई को 90 प्रतिशत तक पाट लिया है। हालांकि आयोजित हड़ताल में भाग ले रही एक महिला ने यह भी कहा है कि हम इस और ध्यान दिलाना चाहते हैं कि हमें समानता का स्वर्ग माना जाता है, लेकिन जेंडर असमानता अभी भी मौजूद है और आपात कदम उठाने की आवश्यकता है। इतिहास की अगर बात करें तो ऐसी घटनाएं iceland में पहले भी हो चुकी हैं। iceland में लैंगिक असमानता के खिलाफ आवाज़ पहली बार उठी हो ऐसा नहीं है, इसका भी एक इतिहास है। साल 1975 में पहली बार देश में महिलाएं पूरे दिन की हड़ताल पर गई थी। 24 अक्टूबर साल 1975 में देश की 90% महिलाएं अपनी उपयोगिता बताते हुए हड़ताल पर चली गई थी। इस दिन महिलाओं ने दफ्तर, घर या बच्चों का ध्यान रखने की बजाय सड़कों पर उतरने का फैसला किया था। इस दिन को iceland में women day off के नाम से जाना जाता है। iceland में साल 1915 में महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला था। साल 1975 में iceland की संसद में सिर्फ तीन महिलाएं सांसद थी। मौजूदा वक्त में वहां की संसद में 30 फीसदी महिलाएं हैं। हड़ताल करने का प्रस्ताव सबसे पहले एक महिला संगठन रेड स्कॉटिंग्स ने रखा था, जिसका गठन 1970 में हुआ था, लेकिन कुछ महिलाओं ने इसे टकरावपूर्ण बताया था। जब इस हड़ताल का नाम बदलकर Women's Day Off रखा गया तो सभी का सहयोग इसे हासिल हो गया। इस रैली में एक गृहिणी, दो सांसद, महिला आंदोलन से जुड़ी एक प्रतिनिधि और एक महिला वर्कर वक्ता बने, जिसके बाद रेडियो, टेलीविजन और अखबारों में कहानियां छपी। मीडिया में महिलाओं को वेतन कम मिलने और लैंगिक असमानता से जुड़े मुद्दे उठाए गए। साल 1975 में हुई इस हड़ताल का असर ये हुआ कि देश की संसद को समान वेतन को लेकर कानून पास करना पड़ा। पूर्व प्रधानमंत्री विंगडिस फिनबोगाडोटिर ने साल 2015 में कहा था कि साल 1975 में हुई हड़ताल महिलाओं की आज़ादी की तरफ पहला कदम था, जिसके बाद 1980 में उनका देश पहली महिला प्रधानमंत्री बनने का रास्ता बना। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.